हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। 1st grade gk का जो Current affairs है उसे आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। उसका एक topic है नवीनतम पुस्तकें और उनके लेखक। इससे हमेशा दो क्वेश्चन आते हैं। पिछली बार भी आया था अब्दुल कलाम जी की पुस्तक का नाम और संजय बारू की पुस्तक का नाम। तो आज हम इसको पढ़ेंगे नवीनतम पुस्तकें और लेखक। टोटल 73 पुस्तकें हैं, तो इसको तीन भागों में करेंगे, 26, 26 और 21। तीन भागों में पढ़ेंगे ये पुस्तकें वाला पार्ट। पहली पुस्तक आती है, इसको अपन याद करेंगे तो आप ध्यान से सुनना और ध्यान से समझना। द रूल ब्रेकर्स किसने लिखी है? प्रीति शिनॉय ने। अपन क्रीम रूल खाते हैं तो उसको तोड़कर खाते हैं, तो रूल को ब्रेक कौन करती है? प्रीति शिनॉय। अपन रूल खाते हैं तो उसे तोड़कर खाते हैं, ब्रेक करके खाते हैं, तो रूल ब्रेकर्स कौन करती हैं? प्रीति शिनॉय। तो पहली पुस्तक है द रूल ब्रेकर्स, रूल को ब्रेक करके कौन खाती हैं? प्रीति शिनॉय। और प्रीति शिनॉय की पुस्तक क्या है? रूल ब्रेकर्स। दूसरी पुस्तक आती है moving on moving forward a year in office. Moving on moving forward a year in office. Bar bar move कौन करता है? कभी इस पार्टी में गया, कभी उस पार्टी में गया, वेंकैया नायडू। तो moving on moving forward a year in office. तो मूविंग ऑन मूविंग किसकी पुस्तक है? Moving on moving forward Venkaiah Naidu. ये हमेशा मूविंग मूव करते रहते हैं, कभी इधर कभी उधर। तो मूविंग ऑन मूविंग फॉरवर्ड किसकी पुस्तक है? वेंकैया नायडू की। तीसरी पुस्तक आती है अनकही थी जो। ब्रह्मानंद दुबे ने एक बात कही थी लेकिन वो पूरी तरह से नहीं कह पाए थे, वो बात अनकही रह गई थी। तो अनकही थी जो ये पुस्तक किसने लिखी है? ब्रह्मानंद दुबे ने। अनकही थी जो ये पुस्तक किसने लिखी है? ब्रह्मानंद दुबे ने। रूल ब्रेक कौन करती है? Preeti Shenoy. Moving on moving bar bar move कौन करते हैं? वेंकैया नायडू। और ब्रह्मानंद दुबे ने एक बात कही थी जो पूरी तरह से नहीं कही थी, वो अनकही रह गई थी। तो ये पुस्तक इनकी छप गई अनकही थी जो। किसने कही थी अनकही बात? ब्रह्मानंद दुबे ने। फिर आता है घाट्स ऑफ बनारस। बनारस के घाट पर कौन घूमने गया था? सच्चिदानंद जोशी। बनारस के घाट पर कौन घूमने गया था? सच्चिदानंद जोशी। याद रखिएगा, बनारस के घाट पर कौन घूमने गया था? घाट्स ऑफ बनारस, सच्चिदानंद जोशी। फिर इसके बाद आता है पांचवी पुस्तक रिपोर्टर ए मेमोएर। रिपोर्टर कौन बना था? सीमोर एम हर्ष। याद रखना, रिपोर्टर कौन बना था? सीमोर एम हर्ष। फिर आती है द क्लाइमेट सॉल्यूशन। क्लाइमेट का सॉल्यूशन किसने दिया? मृदुला रमेश ने। क्लाइमेट सॉल्यूशन किसने दिया था? मृदुला रमेश ने। ये पुस्तक है क्लाइमेट सॉल्यूशन किसकी है? मृदुला रमेश ने। क्योंकि क्लाइमेट का सॉल्यूशन दिया था मृदुला रमेश ने, इसलिए इनकी किताब छपी है क्लाइमेट सॉल्यूशन। फिर आती है इलेवेंथ आवर।
ग्यारह घंटे किसने टीवी देखी थी लगातार? एस हुसैन जैदी ने। इलेवेंथ आवर मतलब ग्यारह घंटे टीवी किसने देखी? हुसैन जैदी ने। याद रखिएगा। द क्लाइमेट का सॉल्यूशन किसने दिया था? मृदुला रमेश ने। रिपोर्टर कौन था? हर्ष, सिमोर हर्ष। ग्यारह घंटे टीवी किसने देखी थी? हुसैन जैदी ने। Eleventh hour S Hussain Zaidi. फिर आती है अगली पुस्तक इंग्लिश पेशेंट। अंग्रेजी मरीज कौन था? माइकल ओदांतजे। इंग्लिश पेशेंट कौन था? माइकल ओंदातजे। याद रखना, इंग्लिश पेशेंट था माइकल ओंदातजे। फिर आती है इंपॉर्टेंट पुस्तक है ये, याद रखिएगा इसको, shades of saffron from Vajpayee to Modi. किसकी पुस्तक है? सबा नकवी की। ये इंपॉर्टेंट पुस्तक है, याद रखिएगा इसको, shades of saffron from Vajpayee to Modi, ये पुस्तक है सबा नकवी की। इंग्लिश पेशेंट कौन था? माइकल ओंदातजे। वापस नो पढ़ ली अपन ने, वापस स्टार्टिंग से स्टार्ट करता हूं। द रूल ब्रेकर्स, रूल किसने तोड़ा था? प्रीति शिनोय ने। Moving on moving forward, move कौन कौन करता है बार बार? वेंकैया नायडू। एक बात अनकही रह गई थी, वो अनकही बात किसने कही थी? ब्रह्मानंद दुबे ने। बनारस के घाट पर कौन घूमने गया था? सच्चिदानंद जोशी। घाट ऑफ बनारस सच्चिदानंद जोशी। रिपोर्टर कौन था मेमोयर का? सिमोर हर्ष। रिपोर्टर कौन था मेमोयर का? सिमोर हर्ष। क्लाइमेट का सॉल्यूशन किसने बताया था? मृदुला रमेश ने। तो क्लाइमेट सॉल्यूशन किसकी पुस्तक है? मृदुला रमेश की। इलेवेंथ आवर टीवी किसने देखी थी? हुसैन जैदी ने। ग्यारह घंटे या इलेवेंथ आवर किसने टीवी देखी थी? हुसैन जैदी ने। इंग्लिश पेशेंट कौन था? माइकल ओंदातजे। अंग्रेजी मरीज था Michael Ondaatje. Shades of saffron from Vajpayee to Modi, important पुस्तक है। Shades of saffron from Vajpayee to Modi किसने लिखी है? सबा नकवी ने। फिर आती है when corn turned gold, when corn turned gold a making of a Maharatna company. Gold की महारत्न कंपनी में किसने काम किया था? पार्थ सारथी भट्टाचार्य ने। गोल्ड की महारत्न कंपनी में किसने काम किया था? पार्थ सारथी भट्टाचार्य ने काम किया था गोल्ड की महारत्न कंपनी में। When corn turned gold a making of a Maharatna company, याद रखिएगा गोल्ड की महारत्न कंपनी में पार्थ सारथी भट्टाचार्य ने काम किया था। अगला आता है बैंक ऑफ पोलमपुर। पोलमपुर के बैंक में कौन कार्य करता था? अपना वेद माथुर। याद रखिएगा पोलमपुर के बैंक में किसने काम किया था? वेद माथुर ने। तो बैंक ऑफ पोलमपुर किसकी पुस्तक है? वेद माथुर की। क्योंकि पोलमपुर के बैंक में वेद माथुर ने काम किया था, इसलिए बैंक ऑफ पोलमपुर वेद माथुर की पुस्तक है। फिर अगली आती है संभवामी युगे युगे। ये नारा किसने दिया था? संभवामी युगे युगे का विद्या सिंह ने नारा दिया था, संभवामी युगे युगे।
संभवामी युगे युगे का नारा किसने दिया है? विद्या सिंह ने। और पोलमपुर के बैंक में कौन काम करता है? वेद माथुर। कर्मयोगी किसको कहते हैं? रामेंद्र सिन्हा को। कर्मयोगी पुस्तक है रामेंद्र सिन्हा की, इसलिए कर्मयोगी किसे कहा जाता है? रामेंद्र सिन्हा को कहा जाता है। जबकि संभवामी युगे युगे का नारा किसने दिया था? विद्या सिंह ने दिया था। और कर्मयोगी किसे कहा जाता है? रामेंद्र सिन्हा को। ये इनकी पुस्तक है रामेंद्र सिन्हा की कर्मयोगी। फिर अगली पुस्तक आती है all you need to know about heart. Heart के बारे में अगर आपको सब कुछ जानकारी करनी है तो किससे संपर्क करना पड़ेगा? एस एस बंसल से। अगर आपको दिल के बारे में सब कुछ जानना है तो किससे संपर्क करें? एस एस बंसल से। All you need to about heart, all you need to know about heart. अगर आपको दिल के बारे में सब कुछ जानना है तो किससे संपर्क करें? एस एस बंसल से। कर्मयोगी कौन है? रामेंद्र सिन्हा। संभवामी युगे युगे का नारा किसने दिया था? विद्या सिंह ने। और बैंक ऑफ पोलमपुर में किसने काम किया था? वेद माथुर ने। जबकि गोल्ड की महारत्न कंपनी में किसने काम किया था? पार्थ सारथी भट्टाचार्य ने। फिर आती है द आउटसाइडर। द आउटसाइडर किसकी है? स्टीफन किंग की। आउटसाइडर कौन होता है? बाहरी व्यक्ति। तो एक राजा पर दूसरा राजा आक्रमण करता है, वो दूसरा राजा कहाँ का होता है? बाहरी राजा होता है। तो इधर भी किंग है, किंग यानी राजा। तो द आउटसाइडर किसकी है? स्टीफन किंग की। आउटसाइडर यानी बाहरी व्यक्ति, यानी दूसरे देश का राजा, वो अपने देश के राजा पर आक्रमण करेगा तो वो भी राजा है। तो आउटसाइडर किसकी पुस्तक है? स्टीफन किंग की। फिर आती है अनीता गेट्स बेल और courts and their judgement. Anita को बेल किसने दिलाई? अरुण शौरी ने। अनीता गेट्स बेल अर्थात अनीता को जमानत किसने दिलाई थी? अरुण शौरी ने, क्योंकि वो कोर्ट में थे और उन्होंने निर्णय दिया था देयर जजमेंट, इसलिए अनीता को बेल मिली थी। तो ये दोनों पुस्तकें किसकी हैं? अरुण शौरी की। अनीता को बेल किसने दिलवाई? अरुण शौरी ने, क्योंकि कोर्ट में वो थे और उनके जजमेंट के कारण ही अनीता को जमानत मिली। तो ये दोनों पुस्तकें हैं अरुण शौरी की, याद रखिएगा। अनीता गेट्स बेल किसकी सहायता से? अरुण शौरी की सहायता से। अनीता ने जमानत प्राप्त की अरुण शौरी की सहायता से। और court and their judgement, court और उनके निर्णय किसने दिए थे? अरुण शौरी ने। फिर आती है citizen Delhi my times my life. Citizen Delhi my times my life, ये नारा किसने दिया था? मेरी, मेरा समय और मेरी जिंदगी, शीला दीक्षित ने। याद रखिएगा, माई टाइम्स माई लाइफ, मेरा समय और मेरी जिंदगी, किसने कहा ये? शीला दीक्षित ने। ये शीला दीक्षित की पुस्तक है citizen Delhi my times my life. अब आती है Winning like Sachin, think and succeed like Tendulkar. ये सचिन के बारे में पुस्तक किसने लिखी है? देवेंद्र प्रभु देसाई ने। जीतो तो सचिन की तरह है, विनिंग लाइक सचिन किसने लिखी? देवेंद्र प्रभु देसाई ने। Winning like Sachin, think and succeed like Tendulkar. तो सचिन तेंदुलकर के बारे में किसने पुस्तक लिखी है? देवेंद्र प्रभु देसाई ने। फिर आती है द ग्रेट इकोनॉमिस्ट्स। ये किसकी पुस्तक है? The great economists, how their ideas can help us today. याद रखिएगा ये पुस्तक द ग्रेट इकोनॉमिस्ट्स किसकी पुस्तक है? लिंडा यूए की। द ग्रेट इकोनॉमिस्ट कौन थी? लिंडा यूए। फिर आती है डिवाइडेड, भारत को किसने बांटा? दीम मार्शल ने। याद रखिएगा divided Dean Marshall. Divided why we are living in age of walls किसकी पुस्तक है? दीन दीम मार्शल की। Divided Dean Marshall. Divided why we are living in age of walls, why we are living in age of walls किसकी पुस्तक है? दीम मार्शल की। फिर आती है एवरीडे कम्युनलिज्म इन उत्तर प्रदेश। प्रत्येक दिन कम्युनलिज्म होता है उत्तर प्रदेश में, किसके अकॉर्डिंग? सुधा पाई और सज्जन कुमार ने लिखा है ये पुस्तक everyday communalism in Uttar Pradesh. Everyday in Uttar Pradesh कौन घूमने जाता है? सुधा पाई और Sajjan Kumar. Everyday communalism in Uttar Pradesh, Sudha Pai और सज्जन कुमार। Orville dream and reality, Orville सपना और वास्तविकता कौन दिखाता है? आकाश कपूर। याद रखना ड्रीम और रियलिटी, ओरविले ड्रीम और रियलिटी, सपना और वास्तविकता से हमारा साक्षात्कार कौन कराता है? आकाश कपूर। तो याद रखना ये पुस्तक Orville dream and reality, Akash Kapoor. Uttar Pradesh की अर्थव्यवस्था, ये किसने लिखी है? उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था अरविंद नारायण मिश्र और अतुल चंद्रा ने लिखी है ये उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था नामक पुस्तक, अरविंद नारायण मिश्र और अतुल चंद्रा। फिर आती है see you tomorrow at night, कल रात को हम किससे मिलेंगे? दीपल सक्सेना से। See you tomorrow at night, कल रात को अपन किससे मिलेंगे? दीपल सक्सेना से। उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था किसने लिखी? अरविंद नारायण मिश्र और अतुल चंद्रा ने। और कल रात को अपन किससे मिलेंगे? See you tomorrow at night, Deepal Saxena से। See you tomorrow at night है दीपल सक्सेना की। और ड्रीम और रियलिटी अर्थात सपना और वास्तविकता कौन दिखाता है हमें? Akash Kapoor. Everyday communalism in Uttar Pradesh, everyday प्रत्येक दिन उत्तर प्रदेश में कम्युनलिज्म कौन करता है? सुधा पाई और सज्जन कुमार। डिवाइडेड किसकी पुस्तक है? Why we are living in age of walls, Dean Marshall की। डिवाइडेड, डिवाइड किसने किया था भारत को? दीम मार्शल ने। तो डिवाइडेड किसकी पुस्तक है? ये ट्रिक बता रहा हूं मैं आपको। डिवाइडेड किसकी पुस्तक है? दीम मार्शल की।
द ग्रेट इकोनॉमिस्ट कौन है? Linda Yueh. Winning like Sachin, Sachin की तरह जीतो किसने लिखी है? देवेंद्र प्रभु देसाई ने। मेरा समय और मेरी जिंदगी, my times my life, citizen Delhi, my times my life, ये किसने लिखी है? शीला दीक्षित ने। अनीता को बेल किसने दिलवाई थी? क्योंकि कोर्ट और उनके निर्णय भी अरुण शौरी ने दिए थे, इसलिए अरुण शौरी ने अनीता को जमानत दिलवाई थी और कोर्ट और उनके निर्णय भी अरुण शौरी ने दिए थे। द आउटसाइडर, बाहरी व्यक्ति या बाहरी राजा कौन था? Stephen King. The outsider राजा था स्टीफन किंग। आपको अगर हार्ट के बारे में सब कुछ जानना हो तो किससे संपर्क करना पड़ेगा? एस एस बंसल से। All you need to know about heart, S S Bansal. कर्मयोगी कौन है? रामेंद्र सिंहा। कर्मयोगी कौन है? रामेंद्र सिंहा। संभवामी युगे युगे नारा किसने दिया था? विद्या सिंह ने दिया था संभवामी युगे युगे का नारा। बैंक ऑफ पोलमपुर, पोलमपुर के बैंक में कौन काम करता है? Ved Mathur. When corn turned gold, a making of a Maharatna company, gold की महारत्न कंपनी में कौन काम करता है? पार्थ सारथी भट्टाचार्य। इंपॉर्टेंट पुस्तक है shades of saffron from Vajpayee to Modi किसने लिखी है? सबा नकवी ने। अंग्रेजी मरीज कौन था? इंग्लिश पेशेंट माइकल ओंदातजे। ग्यारह घंटे टीवी किसने देखी थी? इलेवेंथ आवर एस हुसैन जैदी ने। क्लाइमेट का सॉल्यूशन किसने दिया था? मृदुला रमेश ने दिया था क्लाइमेट का सॉल्यूशन। रिपोर्टर कौन था ये मेमोयर का? सिमोर हर्ष। रिपोर्टर था मेमोयर का सिमोर हर्ष। बनारस के घाट पर कौन घूमने गया था? सच्चिदानंद जोशी। ब्रह्मानंद दुबे ने एक बात कही थी, वो अनकही रह गई थी, तो अनकही थी जो किसकी पुस्तक है? ब्रह्मानंद दुबे की। Moving on moving forward a year in office, move कौन करता है बार बार? वेंकैया नायडू। और रूल ब्रेक कौन करता है? प्रीति सिनोय। ये आपका पहला पार्ट हो गया पुस्तकों का। फिर इसके बाद अपन तिहत्तर पुस्तकें हैं जो अगला पार्ट कल पढ़ेंगे अगले वीडियो में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको पसंद आई तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें। Thank you.